आज हम बनाएँगे chia Sevai fruit custard. बहुत ही टेस्टी सा यह बना है, आप लोग एक बार इस तरह से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं चिया सेवई fruit custard को। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है और इसमें ना हम डालेंगे एक टेबलस्पून चिया सीड और इसमें हमें हाफ कप पानी डालकर ना इसे दो घंटे के लिए भिगोने के लिए रख देना है चिया सीड को। और यहाँ पर देखिए दो घंटे के बाद देखिए ये जो चिया सीड है वो अच्छे से भीग गए हैं, काफ़ी अच्छे से फूल चुके हैं। और इसे अभी हम एक कांच के ग्लास में दो चम्मच डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कांच के ग्लास लिए हैं, इसमें दो दो चम्मच हमें इस चिया सीड को डाल देना है। और इसमें हम डालेंगे आधा कप दूध और दूध को डालकर ना हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही टेस्टी सा आज हम चिया सेवई fruit custard बनाने वाले हैं। आप लोग एक बार इस तरह से ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसे दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है, इसमें हम डालेंगे ढाई टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर और इसमें हमें डालना है आधा कप पानी और पानी डालकर ना हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक गैस पर पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे एक टेबलस्पून सेवई। सेवई को डालकर हमें तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेना है। सेवई अच्छे से रोस्ट हो गई है, इसे साइड में रख देंगे। अब हम एक पैन में 400 सौ एम एल दूध लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पे हमें अच्छे से बॉईल कर लेना है। और दूध बॉईल होने के बाद इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी और इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सेवई। सेवई डालकर हमें अच्छे से मिक्स करते हुए पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पे होने देना है। अब हम इसमें डालेंगे कस्टर्ड पाउडर और इसे डालकर ना हमें दो से तीन मिनट होने देना है कस्टर्ड पाउडर को डालकर। और यहाँ पर ये देखिए बहुत ही गाढ़ा गाढ़ा यह हो गया है दूध। अभी हम इसमें डालेंगे, यहाँ पर मैंने काजू को रोस्ट कर लिया था, घी में इसे डाल देंगे और इसे डालकर ना हमें गैस को बंद कर देना है और इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा बारीक कटा हुआ एप्पल और आधा केला और इसको एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देते हैं। एक घंटे बाद देखिए इसे बाहर निकाल लिया है। देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा यह हुआ है। अभी हम इसमें ग्लास में डालेंगे। तो यहाँ पर फ्रिज से मैंने ग्लास निकाल लिए हैं, इसमें यह डालेंगे और यहाँ पर ये लीजिए हमारा chia Sevai fruit custard ready हो गया है।